नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गौरव और आप देख रहे हैं मार्केट रिपोर्ट आएए बात करते हैं सिल्वर MCX की दोस्तों अभी आपकी स्क्रिंग के सामने सिल्वर MCX का चार्ट है जिसमें पांच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मु हमारा आगे का क्या व्यू है हमें बाइंग करनी चाहिए सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेट में एंटर करने से पहले तो आएए शुरू करते हैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे सिल्वर MCX का चार्ट दोस्तों यहां हमने देखा क के सिल्वर MCX में गैप डाउन ओपनिंग होई और मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर बनना शुरू हुआ जो बहुत स्ट्रॉंग नहीं था मार्केट नीचे गया और उसके बाद जब इसमें बाइंग आने शुरू ही तो मार्केट एनने एकदम से रिकवरे दिखाई और अपना हाई ब्रेक करा और हाई के बाद भी मार्केट ने काफी उपर के लेवल दिखाए 64,000 मेरी ख्याल से 200 के आसपास तक कुछ लेवल दिखाया था और वहाँ से फिर मार्केट में एक सेलिंग आई जिसमें 63,000 को ब्रेक नहीं करा था वहाँ से थोड़ा सा उपर ही मार् एक गैप अपनिंग के साथ शुड़ हुआ है करंट प्राइस है 63,652 आगे का क्या विव है क्या चांसे है कि मार्केट उपर जाएगा नीचे जाएगा कौन सा ऐसा लेवल है किस स्टेटेजी को लेकर हम चलें नीचे में कौन सा लेवल है कब तक सिल्वर को सपोर्ट मिलता रहेगा तो उन सब चीजों पर भी हम बात करेंगे थोड़ा सा और आगे चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर वहां देखते हैं हम किस तरीके का व्यू हमें नजर आ रहा है यहां पर अगर हम बात करें तो देखिए सिल्वर में आपको कुछ क्लियर कट 15 मिनट में कुछ स अपर भी नहीं जा रहा है एक रेंज है जिसे मार्केट अभी फॉलो कर रहा है रेंज कौन सी है रेंज है लगभग इस एरिये में ठीक है इस एरिये में एक रेंज है जो अगर उपर की साइड में ब्रेक होगी तो मार्केट में ऊपर के स्टेंथ बन सकती है और नीचे में ब्रेक होगी तो obviously नीचे जाएगा पर ये range इसमें आज से नहीं है कुछ दिन हो गए है एक घंटे के टाइम फ्रेम पर चलते हैं वहाँ पर ये range थोड़ी सी आपको और ओर clear नजर आएगी यहाँ पर आप देख रहे हैं market में एक selling थी काफी नीचे के prices में देखने को मिले ते कोई भी अगर तेजी आती है इसमें तो market में और एक काफी उपर के level समय देखने को मिल सकते हैं पर अगर वो तेजी नहीं आएगी तो correction भी बिलकुल यहाँ से chances इसलिए बन रहे हैं क्योंकि gold में हमें कोई बहुत बड़ी strength नजर नहीं आ रही है gold में एक काफी strong level था जो न market उपर sustain नहीं कर पाया ज़्यादा टाइम के लिए तो यहाँ से silver में एक correction एक downfall start होने के काफी ज़्यादा chances बन सकते हैं तो ऐसी एक expectation है कि अगर इस range को market अगर break करेगा तो काफी नीचे एकदम से एक selling आनी श्रू हो सकती है जो gold में तो हम expect करी रहे हैं वो silver में भी start हो जा market ने zigzag pattern start कर दिया जिसमें नीचे के level फिर उपर के level फिर market में selling में ये downside आई थी पर ये इस low को market ने break नहीं कर रहा था उससे पहले market को support मिला support इस तरीके से मिला कि काफी उपर के levels हमें देखने को मिले और अभी current price है 63,640 दोस्तों यहाँ पर हम एक level की बात कर रहे थे 62,500 वो level अगर break होता है तो market में silver में थोड़े से selling pressure के ज़्यादा chances बनने श्रू हो जाएंगे पर इसने अपना previous day का low ही break नहीं करा था कल उसकी अगर मैं आपको यहाँ पर show करूं तो ये एक low था 62,700 का कल ये low लगा है 62,720 का तो इसने उस low को ही break नहीं करा था जिस वज़े से इसने वहाँ पर support ले लिया और market ने वहाँ से एक recovery फिर से दिखाने श्रू कर दी और अभी भी prices ने अपने 64,000 से 63,000 के बीच में एक range को hold किया हुआ है किसी भी side में जाने के लिए silver में एकदम से एक breakout आना breakdown आना बहुत ज़्यादा पॉसिबल लग रहा है शायद आज आज इसे chances लग रहे हैं तो कौन से exact level वो होंगे जो हमें ध्यान में रखने हैं और थोड़ा सा आगे चलते हैं daily charts की तरफ वहाँ देखते हैं कि क्या chances हमें लग रहे हैं कि market उपर जाएगा नीचे जाएगा यहाँ पर correction आई थी market में recovery 78,000 और उसके बाद correction यहाँ पर selling और देख इस range को market उपर में भी कोई बहुत strongly इसने break नी करा नीचे में भी break नी करा पर intraday में हमें selling, buying यह सारे लिवस्तों जरूर नजर आ रहे हैं पर marketing sideways trend लेके जहाँ पर इससे अलग gold में यह trend कुछ इस तरीके का हमें नजर आ रहा है, silver में flat way में जा रहा है, gold में थोड़ा सा direction ज रहने वाला कौन सा नहीं, उसके लिए हम चलते हैं अभी एक घंटे का time frame पर, हमें चीज़े थोड़ी सी ज़्यादा अच्छे से clear हो जाएंगी, इसलिए एक घंटे का time frame में choose कर रहा हूँ, देखिए सबसे पहली चीज, कि कल जी सरीके का trend रहा market में, market नीचे गया, recovery दिख खा के market close हो गया, current price है 63,620, अभी current market के एसाब से, जो selling के लिए एक price है, वो कौन सा है, वो है 63,150, इस price के नीचे market के hold होने के भी पूरे पूरे chances हैं, तो मेरी expectation है, कि market में silver में आज selling रह सकती है, कोई भी view, आज buying का तब तक ना बना के चलें, जब तक, सबसे पहले, देखिए, पहली चीज़ के आपका एक view होगा, कि आपको selling करनी है, buying करनी है, आपका एक opinion चल रहा होगा, अगर आपको buying भी करनी है, तो पहले आप इस price का touch होने का wait करें, यह price touch हो जाएगा, बहुत हमें नजर नहीं आएगी, यह break होने पर, पर यह break भी कप होना चाहिए, जब पहले यह नीचे level touch हो जाए, और उसके बाद यह break हो, तो obviously, आज ही आज में, अगर इस तरीके का एक pattern बनता है, तो market में, आज ही आज में 65,000 के उपर, market के जाने के chances बन सकते हैं, पर उसके लिए सबसे पहले market को यहां पर आकर, यहां से turn लेना बहुत जादा ज़रूरी है, उपर से ही कोई तेजी आनी शुरू हो जाए, मतलब जैसे अभी market open हो चुका है, तो यहीं से कोई तेजी आनी शुरू होगी, और उपर ही market इस price को break कर देता है, तो थोड़ा सा, मैं यह कि फिर थोड़ा सा आप avoid कीजिए buying, सबसे पहले नीचे के level structure हो जाए, एक correction आनी बहुत जादा ज़रूरी है, देखिए, मैं थोड़ा सा, अगर आप मुझसे पूछेंगे, तो मैं थोड़ा सा अभी at present correction के favor में हूँ, आप किस तरीके से कर सकते हैं, कल के high को, या फिर 64,300 क आप stop loss लेकर, आप market में selling की position create कर सकते हैं, ये आपका पहला view है, दूसरा, जो थोड़ा सा नीचे रहेगा, जिसे मैं इतना ज़्यादा preference नहीं दे रहा, वो रहेगा 63,150 के break होने पे, वो price अगर break होता है, तो आप कल का high stop loss ले लेंगे, ठीक है, इस तरीके का एक view मेरा बन मैंने आपको दोनों बता दिया, या तो current market पे sell करके 64,300 का SL, या फिर 63,150 पे sell करके, कल के high का stop loss, ये आपको देखना है कि आपको किस strategy में ज़्यादा ठीक लग रहा है, पर ये दोनों काफी ज़्यादा safe हैं, काफी ज़्यादा सही हैं, और इसके बाद एक price आएगा 62,500, ज करीब करीब यहाँ पर, ठीक है, इसके बाद एक और price है, वो है 61,300, या फिर इसे अब 400 समझ सकते हैं, जिस तरीके सिल्वर ने hold कर रखा है, ये 61,400 पे ये correction आनी शुरू हो जाएगी, 400 break हुआ, market में एकदम से correction आ सकती है, काफी नीचे के level समय देखने को मिल सकते हैं, 60,000 क break होने के पूरे chances बन जाएंगे, अगर ये price break हो जाता है, और market में reversal trend बहुत strongly बनना शुरू हो जाएगा, तो एक इस तरीके का view है, market में selling के लिए आप अगर choose करेंगे, तो काफी एक अच्छा view आप करेगा, उपर में 64,300 का जाना, आज silver का बहुत जादा मुश्किल है, और तो वो जाना तब तक possible भी नहीं लग रहा है, जब तक market में एक बार 63,000 के आसपास के level हमें वापस market में आते वे ना नजर आ जाएंगे, तो जब तक एक बार नीचे से उपर के लिए turn नहीं लेता, आप buying ना करें, direct अगर उपर से उपर जाने लगता है market, तो वो थोड़ा इसकी जरूर रह सकता है, market में फिर नीचे आने के chances बिलकुल बन सकते हैं, क्योंकि ऐसे एक chances बन रहे हैं, कि 63,000 के आसपास market एक बार को जरूर आएगा, तो आपको अगर कोई भी buying भी अगर करनी है, तो यहाँ पर आप बहे करके, आप 62,500 का stop loss लगा सकते हैं, पर buying में में एक selling pressure नजर आ रहा है, जिसमें उसने एक नीचे का जो price था, वो already break करा हुआ है, और नीचे जाने के chances अभी बने हुए, ठीके दोस्तों, तो यह था मेरा silver m6 पर अभी का वीडियो, वीडियो अच्छा लगे तो like करें, share करें, बने रहे मेरे साथ, देखते लिए market report, धन नवाद,